नमस्कार दोस्तों, ऐसा कि आप सभी को पता ही होगा कि 2024 के लोकसभा चुनाव को लेकर समाजवादी पार्टी हो या भाजपा, दोनों ने ही अपने प्रत्याशियों के नामों की घोषणा कर दी है। कल ही भाजपा ने एक सौ पंचानवे नामों वाले प्रत्याशियों की घोषणा की है। एक सौ पंचानवे प्रत्याशियों की सूची में पीएम मोदी से लेकर शिवराज सिंह चौहान, ज्योतिरादित्य सिंधिया और आपको बता दें कि कई बड़े दिग्गजों को टिकट दिया है। मोदी आपको बता दें कि वाराणसी से लड़ेंगे, विदिशा लोकसभा सीट से शिवराज, तो वहीं सिंधिया गुना की लोकसभा सीट से लड़ेंगे। लेकिन समाजवादी पार्टी ने भी मायावती के सामने ही आपको बता दें कि कई बड़े चेहरों को उतारा है। लेकिन अब इंतजार आपको बता दें कि तमाम लोग कर रहे हैं बहुजन समाज पार्टी के प्रत्याशियों की सूची की, क्योंकि अभी तक उत्तर प्रदेश में बहुजन समाज पार्टी के द्वारा एक भी प्रत्याशी मैदान में नहीं उतारा गया है, किसी भी प्रत्याशी को टिकट नहीं दिया है। बीएसपी के जो समर्थक हैं वो लगातार सोशल मीडिया पर बहन जी से अपील कर रहे हैं कि चुनाव आचार संहिता और तारीखों का ऐलान बहुत जल्द ही होने वाला है, इससे कि आप प्रत्याशी के नामों की घोषणा कर दीजिए, जिससे कि वो अपने क्षेत्रों में जाकर प्रचार प्रसार कर सकें और लोगों से आपको बता दें कि जनसंपर्क कर सकें। लेकिन बहन जी इतनी देरी क्यों कर रही हैं, इसको लेकर आपकी क्या राय है, आप क्या सोचते हैं, क्या बहन जी को जल्द से जल्द प्रत्याशियों के नामों की घोषणा कर देनी चाहिए? आप कमेंट करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।